हेलो एवरीवन, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं the fieldmouse poem English class 5th। Okay, तो आइए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे दिया गया है कि read this poem about field mouse. Okay, field mouse क्या होता है? फील्ड माउस बेसिकली एक चूहा होता है जो खेत में रहते हैं, उसको हम बोलते हैं फील्ड माउस। ओके, तो इस, अ, पोएम में बताया गया है कि फील्ड माउस जो होते हैं वह किस तरह से अपने जीवन को व्यतीत करते हैं। Okay, through the eating oak tree fruit. Okay, मतलब ये क्या करते हैं चूहे, ओक ट्री फ्रूट को खाते हैं, मतलब साबुल फ्रूट को खाकर अपने जीवन को कैसे यापन करते हैं, इसमें कवि ने बताया है। तो आइए स्टार्ट करते हैं इसको। यहाँ पर जो इमेज में आपको ये पेड़ दिख रहा है, मतलब ट्री दिख रही है, बेसिकली क्या है, ओक ट्री, मतलब ओक ट्री का एक पेड़ है। ठीक है, सो स्टार्ट करते हैं। Where the acorn tumbles down, acorn means होता है फल या बीज। ठीक है, तो कौन सा फल या बीज, किस चीज का फल या बीज, ओक ट्री का। ठीक है, यानी साहबुल, इसका हिंदी में मतलब होता है साहबुल का फल। ठीक है, where the acorn tumbles down, यानी जो साहबुल का फल होता है आखिर में वो कहाँ पे गिरता है। Where the ash tree shed its berry, यानी ऐश ट्री क्या होता है, एक फल का पेड़ होता है, सेड इट्स बेरी मतलब वो अपने बीज को कहाँ पर रखता है। ठीक है, with your fur so soft and brown, यानी जो ओक ट्री की, अ, जो फ्रूट होते हैं क्या होता है, काफ़ी सॉफ्ट होता है, जैसे कि आप इस इमेज में देख सकते हैं काफ़ी होता है रोएदार होता है। ठीक है, सॉफ्ट होता है और ब्राउन कलर का होता है। ठीक है, आप रियल में यहाँ पर देख सकते हैं कि किस तरह से साबुल का फल होता है, किस तरह से पेड़ पर ये लगता है। ठीक है, तो किस तरह का होता है, रोएदार होता है। ठीक है, और यहाँ पर बता रहा है रोएदार होता है और ये ब्राउन कलर का होता है और काफ़ी सुंदर फल होता है। ठीक है, देन इसके बाद देखते हैं with round eyes so round and merry, यानी जब आप इस फल को यानी ओक ट्री के फल को यानी साहबुल के फल को अपने आंखों से देखेंगे तो ये कैसा रहता है, सो राउंड, राउंड मीन्स होता है गोल। ठीक है, क्या ऐसा रहता है, गोल रहता है। एंड मेरी, मेरी मीन्स होता है खूबसूरत, मतलब जो सातु-, साबुल का फूल, अ, फल होता है वह गोल रहता है और काफ़ी, अ, सुंदर रहता है। Okay, scarcely moving long grass, moving the long grass. ठीक है, जब यह साबुल का फल नीचे गिरता है, यानी जब देख सकते हैं ये नीचे गिरा हुआ है, ठीक है, जब ये नीचे गिरता है तो ये क्या करता है, मूव करता है, मतलब क्योंकि ये गोल आकार का है। ठीक है, तो गोल आकार का है तो जब वो ज़मीन पे गिरता है तो क्या करता है, थोड़ी दूर तक मूव करता है, यानी यहाँ थोड़ी दूर तक लुढ़कता है। ठीक है, जैसे कि बॉल जब हम लोग ज़मीन पर फेंकते हैं तो वो कुछ दूर तक चल के जाती है, इसी तरह ये साबुल का फल जब नीचे ज़मीन पर गिरता है, पोएट कह रहे हैं जब ये नीचे ज़मीन पर गिरता है तो क्या होता है, थोड़ी दूर तक मूव करता है। कहाँ मूव करता है देखते हैं।
Secretly moving the long grass, यानी लंबे लंबे घासों में मूव करता है। Okay, field mouse I can see you pass, ठीक है, यानी वो फल कह रहा है फील्ड माउस से, मतलब चूहे से, I can see you pass मतलब तुमको यहाँ से गुजरते हुए मैं देख सकता हूँ, ठीक है, क्योंकि जहाँ पर फल गिरा होता है उससे, उसके किनारे से एक चूहा जो होता है वो गुजरता है और उस फल को क्या करता है, खाता है, ठीक है। देन देखते हैं आगे, little ticks in what dog den, यानी वो कह सके, वो कह रहा है कि मैं छोटे से गलियारों से या छोटे से जगहों से तुम्हें गुजरते हुए मैं देख सकता हूँ। Lie you all the winter sleeping till the warm weather comes again, यानी इसके बाद से चूहे को कह रहे हैं पोएट, ठीक है, कि lie you all the winter sleeping, यानी पूरे जो ठंड का मौसम होता है, पूरे जाड़े का समय रहता है, सीजन रहता है, तुम क्या रहते हो, सोए रहते हो। Till warm weather comes again, जब तक कि गर्मियों का सीजन नहीं आ जाता है, ठीक है। Then once more I see you peeping, यानी मैं एक बार फिर से तुमको पीपिंग करते हुए देख रहा हूँ। पीपिंग में होता है झांकना, ठीक है, तुम्हें फिर से मैं झांकते हुए देख सकता हूँ। Round about the tall tree roots, round about the tall tree roots, round मतलब गोल गोल, अबाउट टाल ट्री मतलब लंबे से पेड़ के किनारे, ठीक है। जैसा कि आप इस इमेज में देख सकते हैं, यहाँ पे एक चूहा बैठा हुआ है। तो यहाँ पे बताया जा रहा है इस पोएम में कि जो फल है वो कह रहा है कि मैं तुमको देख सकता हूँ, तुम्हें घूमते हुए चारों तरफ, पेड़ के चारों तरफ, ओके। देन क्या होता है, and round about the tall tree roots nibbling at their fallen fruits. Nibbling means होता है कि खाना या टुकड़े टुकड़े करके या छोटे छोटे पार्ट में क्या करना, किसी भी चीज़ को खाना, उसको हम बोलते हैं nibbling. Nibbling at their fallen fruit, fallen fruit मतलब होता है नीचे गिरे हुए फ्रूट को क्या होता है, मैं देख सकता हूँ तुम खा रहे हो, ठीक है, ऐसा कहा जा रहा है इसमें। Field mouse, field mouse do not go where the farmer stack his treasure, यानी इसमें कह रहा है फील्ड माउस, फील्ड माउस मतलब चूहे, डू नॉट गो आप मत जाओ, where the farmer stacks his treasure. Stack means होता है कि संग्रहित करके रखना, ठीक है। हिज ट्रेजर जहाँ पे किचा-, किसान अपने, अ, जो ट्रेजर, ट्रेजर का यहाँ पे बेसिकली मतलब है फसल, ठीक है, जो फसल का अनाज होता है जहाँ पे लोग किसान रखते हैं। तो इसमें पोएट कह रहे हैं कि field mouse, field mouse do not go where the farmer stack his treasure, यानी जहाँ पे किसान अपने ग्रेन को यानी अनाज को रखे हुए रहते हैं, आप करो वहाँ पे मत जाओ, ठीक है, ऐसा करो आप वहाँ पे मत जाओ। Find the nuts that fall below eat the acorn at your pleasure, यानी वो कहता है कि उस अनाज के खाने से, खाने के बजाय आप क्या करो, गिरे हुए नट्स या गिरे हुए फल को खाओ, ठीक है।
But you must not steal the grain he has stacked with so much pain, ठीक है। इसके बाद से पोएट कह रहे हैं कि जो एक ग्रेन होता है, जो किसान अपने अनाज को इकट्ठा किए रहते हैं, कैसे इकट्ठा किए रहते हैं, has with so much pain, मतलब ढेर सारे मेहनत करके, ढेर सारे पेन सह के, ठीक है, वो क्या करते हैं, अपने फसल को या अपने अनाज को इकट्ठा किए रहते हैं। क्योंकि जो चूहे होते हैं क्या करते हैं, जानबूझ के किसान के फसल को वो लोग नुकसान पहुंचाते हैं या खाते जाते हैं या कुतरते जाते हैं, ठीक है। तो इसमें बता रहा है कि तुम, आ, किसान के अनाज के अलावा क्या कर सकते हो, तुम हमारे फल को खा सकते हो, और किसान जहाँ पे अपने अनाज रखते हैं तुम वहाँ पे मत जाओ क्योंकि तुम काफ़ी नुकसान करते हो। मेक योर होल, ठीक है, make your hole where mosses spring underneath the tall oak shadow, ठीक है। मेक योर होल मतलब अपना घर बनाओ, क्योंकि जो, जो चूहे रहते हैं कहाँ पर रहते हैं, एक होल में रहते हैं, एक बिल में रहते हैं, ठीक है। तो इसमें पोएट कह रहे हैं make your hole where mosses, mosses means होता है जहाँ पर हरी घास हो, यानी यहाँ पर बता रहा है कि पोएट कि जहाँ पर हरी घास हो वहाँ पर तुम अपना घर बनाओ, underneath the tall oak shadow, यानी तुम इस लंबे से पेड़ के शैडो के नीचे क्या कर सकते हो, तुम अपना घर बना सकते हो। Pretty quiet harmless things play about the sunny meadow, यानी यहाँ पर जो होगा काफ़ी कम नुकसान होगा किसानों का, और मतलब तुम यहाँ पर रहोगे तो हमारे फल भी खा सकते हो। Play about sunny meadow, play about मतलब यहाँ पर क्या कर सकते हो, जब सन यानी सूरज के किरण जब सुबह सुबह उगता है तो यहाँ क्या कर सकते हो, तुम खेल भी सकते हो इसके नीचे, ओके। इसके बाद से क्या है, keep away from corn and house, none will harm you little mouse, ठीक है। यहाँ पे कहा जा रहा है लास्ट स्टेंजा में कीप अवे यानी दूर रहो, फ्रॉम कॉर्न, कॉर्न मीन्स यहाँ का मतलब है अनाज से, एंड हाउस यानी घर से, यानी यहाँ पर पोएट कह रहा है कि तुम किसान के घर से या लोगों के घर से या उनके अनाज से क्या करो, दूर रहो, नॉन विल हार्म यू यानी कोई भी इसके प-, बात क्या करेगा, तुमको नुकसान नहीं पहुंचाएगा, लिटिल माउस मतलब छोटे से चूहे, ठीक है। इसके बाद लास्ट स्टेंजा में यही मतलब बताया जा रहा है कि तुम क्या करो, किसान जहाँ पर अनाज रखे हुए रहते हैं या उनके जहाँ घर रहते हैं तुम वहाँ पर मत जाओ, नॉन विल हार्म यू, अगर तुम वहाँ पर नहीं जाओगे तो कोई भी तुमको नुकसान नहीं पहुँचाएगा, छोटे चूहे, ठीक है। सो यहाँ पे एक मकसद है इस, अ, पोएम का कि जो चूहे होते हैं बेसिकली फील्ड माउस चूहे होते हैं, वो क्या होते हैं, काफ़ी नुकसान करते हैं खेतों में या किसानों के अनाजों को। तो इसमें पोएट यही बताने की कोशिश कर रहे हैं कि तुम अनाज को क्या करो, मत बर्बाद करो या मत कुतरो, उसके अलावा तुम क्या कर सकते हो, इस ओक ट्री यानी साहबुल का फल को खा सकते हो और अपना घर भी इस पेड़ के नीचे बना सकते हो, ठीक है। अगर तुम ये करोगे तो कोई भी किसान या कोई भी, अ, लोग या आदमी तुमको नुकसान नहीं पहुंचाएगा, ओके। सो आई होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। अगर अच्छा लगा है please like and subscribe my channel. Thank you so much.